समस्कार मेरे जितने वीडियो देखने वाले हमेशा हमेशा खुश रहें ये देखिए मनी प्लांट ये घर में लगा हुआ बहुत ही सुन्दर लगता है और कहते हैं जिस घर में ये मनी प्लांट लगा होता है उस घर में पैसों की भी कभी कमी नहीं रहती जैसे जैसे ये मनी प्लाट बढ़ता है वैसे वैसे घर में धन बढ़ता है इसको लगाना बहुत ही असान है इसकी यहां से यह देखिए यह जो जड़ है कितनी सारी जहां से जड़े निकली है आप यहां से कट कर ले ऐसे और ऐसी इस तरह से यह देखिए यह जड़ निकली हुई है न यहीं से हम इसको लगा सकते हैं इससे हमारे दो तिन पोधे बन जाएंगे इसको कुछ नहीं करना है बस ऐसे ही इसको यहां पर मिट्टी में लगा देना इस तरह से आएसे और इसको थोड़ा सा पानी दे देना उपर से इसको पानी का चाहे ज़्यादा दे चाहे कम दे इसको कोई फरक नहीं पढ़ता पानी से क्योंकि यह पानी में ही रहने वाला अगर ज़्यादा भी पढ़ जाता है तो कोई बात नहीं यह बहुत ही शुप पोध है घर में लगाने के लिए कहते हैं इसको चुरा के लगाना चाहिए पर अगर चोरी करके भी लाते हैं तो वो भी देखना चाहिए कि जिस घर से हम चोरी कर रहे हैं उस घर में सुक शांत सब कुछ सही हो तब ही उस घर से आप मनी पुलांट का पोधा चुरा के लाएं वर्ना नहीं लाएं क्योंकि अगर उनके घर में पैसा होगा और शांती सुख नहीं होगा लडाई जगडे होंगे बीमारियां होंगी तो जैसे ही आप मनी पुलांट लाएंगे वो सब चीज अगर लाना है चुरा के तो अच्छे घर से लाएं जहां पे सुख शांती हो सब कुछ सही हो फिर लाएं और इसे अपने घर में लगाएं इसको लगाना ही आपने देखा है बड़े असान तरीके से लग जाता है और घर के लिए भी अच्छा है देखने में भी सुंदर बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे घर में धन बढ़ता जाएगा कि घर में जो कमरे में हवा है उसको भी शुद्ध करता है कि इस तरह से कि और यह इस तरह से बढ़ जाएगा यह देखिए कि आप इसको रस्ची से भी बांद सकते हैं और स्टिक के साथ सहारे से भी आप बांद सकते हैं इसको यह देखिए इस तरह से यह पोधे चलते जाते हैं बड़े होते जाते हैं आप इनसे एक से कई पोधे बना सकते हैं अपने घर में कि इनने लगाईए बहुत ही सुन्दर पोधा है मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि बहुत हैं और मेराईए देखने लीडियोग का आपका आपकाग क कुड़ है वीडियोग